Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग वाष्पोत्सर्जन यानी Transpiration स्टार्ट करेंगे 3.1 का। और वाष्पोत्सर्जन क्या है उसके बारे में जानेंगे हम लोग। यहाँ मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चों के लिए कोशिश किया है ताकि दोनों मीडियम के बच्चों को कोई तकलीफ़ ना हो, वो अच्छे से समझ सके। हमारे पास बहुत कमेंट आते हैं कि आप हिंदी में क्यों नहीं पढ़ाते, कोई कहता है आप इंग्लिश में क्यों नहीं करते, पर हमारी कोशिश रहती है कि हम सबको लेकर चलें और आप सबको हमारे इस चैनल के द्वारा अच्छा से और अच्छा और बेहतर अपना प्रयास देने की कोशिश कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे। सो कीप वॉचिंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। वाष्पोत्सर्जन क्या है? आपने कभी देखा होगा कि पेड़ पौधों, पेड़ पौधे होते हैं, जैसे कि यहाँ एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा हमें बताया गया है। ये एक्सपेरिमेंट के द्वारा बताया गया है क्या कि एक गमला लीजिए, उसको क्या कीजिए कि आप पॉलीथीन से ऊपर के ऊपरी हिस्से को ढक दीजिए। आप या तो क्या कर सकते हैं, आप इसको रेगुलर अपने प्रैक्टिकल में भी यूज़ कर सकते हैं। आपने क्या किया कि पत्तियों को अच्छी तरह से ढक लिया, सिर्फ पत्तियों को ही पॉलीथीन से ढक दीजिए और उसके बाद आप देखेंगे कुछ समय के बाद कि पत्तियों के भीतर में, मीन्स पॉलीथीन के भीतर में, भीतरी हिस्से में कुछ पानी की बूंदें दिखाई देंगी आपको। एक्चुअली वो श्वसन के द्वारा जब हम सांस लेते हैं तो सांस के द्वारा कुछ नमी जो आती है और वो भाप के रूप में आती है और उसके बाद वो कंडेंस होकर फिर बूंदों के रूप में जमा हो जाती है। ये ऐसा क्यों हुआ? वो ऐसा ये हुआ कि जब पौधे जल को शोषित करते हैं अपने जड़ों के द्वारा वृद्धि और विकास करने के लिए, अपना ग्रोथ करने के लिए, मेटाबॉलिज्म क्रियाओं को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए, तो क्या करते हैं कि उन सब हिस्सों को यूज़ करने के बाद उनका बहुत कम हिस्सा यूज़ होता है, मीन्स जल का बहुत ही कम हिस्सा यूज़ होने के बाद बाकी सारे हिस्सों को वो क्या करते हैं, ट्रांसपिरेट कर देते हैं। उसी को ही Transpiration कहा जाता है। यानी पौधे के जो एरियल पार्ट्स होते हैं जहाँ से हवा का आवागमन होता है, हवा का आवागमन के द्वारा ही जल को भाप, वाष्प के रूप में, भाप के रूप में बाहर भेजने की क्रिया को ही वाष्पोत्सर्जन कहा जाता है। ठीक है, वाष्पोत्सर्जन को जिस तरह की यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा दिखाया गया है, वैसे मैं भी एक तो दिखा रही हूँ आप लोगों को और, और अच्छे समझ में आएगा। जैसा कि आपके स्क्रीन पे दिखा, दिख रहा है कि इसके प्लांट्स के ऊपरी हिस्सों को पॉलीथीन बैग से ढक दिया गया है और प्लांट्स के जो पत्ती वाला जो हिस्सा है, मीन्स लीफ वाला जो हिस्सा है, वहाँ से जहाँ पर एरियल पार्ट्स होते हैं पौधों के, वहाँ से वो श्वसन करते हैं और वो हवा का आवागमन होता है, जिसके कारण प्लांट्स क्या करते हैं, सांस, और वहीं से वो जल को भेज दिया जाता है बाहर की तरफ और ये कंडेंस होके पॉलीथीन के ऊपर जम गया है, वाटर ड्रॉपलेट्स तो दिख रहा है। ठीक है, तो हम लोग Transpiration को ऐसे भी लिख सकते हैं कि transpiration is the process of water movement through through plants. Plants के द्वारा वाटर के मूवमेंट होने की क्रिया है and its evaporation from aerial parts, पौधों के एरियल पार्ट से आ, वो इवोपोरेशन होने की क्रिया है, सच है जैसे लीव्स हुआ, स्टीम्स हुआ, फ्लावर्स हुआ, इसको ही हम लोग Transpiration के नाम से जान सकते हैं। Water is necessary for the plants but only a small amount of water taken up by the roots. बहुत ही कम हिस्सा ही यूज में लाया जाता है, जो रूट्स के द्वारा जो वाटर को अवशोषित किया जाता है उसका बहुत ही कम हिस्सा ही प्लांट्स के द्वारा यूज में लाया जाता है। और and is use for the growth and metabolism. और यूज करने के बाद द रिमेनिंग, और उसके बाद 97 से 99% जो वाटर होता है उसको क्या किया जाता है कि Transpiration के द्वारा फिर से वापस भेज दिया जाता है। अब व्हाट इज स्टोमेटा? स्टोमेटा क्या है कि जो स्टोमेटा के जरिए ही पौधे क्या करते हैं कि अपने इस Transpiration की क्रिया को प्रोसेस, प्रोसीड करते हैं। तो स्टोमेटा क्या है? Leaf surfaces are dotted with the pores called stomata. Leaf surfaces के ऊपर यानी पत्तियों के ऊपर, पत्तियों के सरफेस के ऊपर डॉटेड डॉटेड जो दिखाई देता है वो पोर्स होता है, जिसको स्टोमेटा के नाम से जाना जाता है। The stomata are bordered by guard cells, guard cells के द्वारा ये बना हुआ रहता है, जुड़ा हुआ रहता है। And they are stomatal complex, और स्टोमेटल जो छोटे छोटे छिद्र होते हैं उसके द्वारा होता है। That open and close the pores, जिसके द्वारा ही ओपन और क्लोज स्टोमेटा होता है। Transpiration occur through the stomatal apertures के द्वारा Transpiration की क्रिया होती है। ठीक है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अक्सर अक्सर हम बच्चे क्या करते हैं, बच्चे जो होते हैं या फिर हमने भी कभी ऐसी गलतियाँ की होंगी, बट हम लोग क्या करते हैं कि वाष्पोत्सर्जन और वाष्पीकरण में हम लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो कंफ्यूजन नहीं, कंफ्यूज नहीं होना है। वाष्पोत्सर्जन क्या होता है कि ये सजीव पौधों के एरियल पार्ट्स के द्वारा होता है, विशेषकर पत्तियों के द्वारा होने वाली एक क्रिया है। जबकि वाष्पीकरण क्या है, इवोपोरेशन क्या है, ये जलाशय हुआ, गीले कपड़े हुआ, मिट्टी, खेत, कहीं पर भी आप गीले पानी को थोड़ा सा डाल देंगे, आप देखेंगे कि वो पानी धीरे धीरे सूख जाता है। इवन आप पानी को किसी बकेट में भी रखते हैं तो आप धीरे धीरे देखेंगे कि वो ये क्रिया अपने आप ही हो रही है। तो इवोपोरेशन 24 घंटे होने वाली क्रिया है, जबकि वाष्पोत्सर्जन 24 घंटे नहीं होती है, विशेषकर पौधों में यह होती है। और उच्च तापक्रम पर 45 डिग्री से ऊपर यह क्रिया क्या होती है, बंद हो जाती है। और इसकी क्रिया क्या होती है, वाष्पीकरण की क्रिया क्या होती है, जैसे गर्मियों में ज़्यादा वाष्पो वाष्पीकरण की क्रिया होती है। इसमें क्या होता है कि इससे पत्तियों की कोशिकाओं में स्फीति की कमी आ जाती है। इसके फलस्वरूप कपड़ा, खेत, लकड़ी जो होता है, छोटे छोटे जलाशय, ये सब सूख जाते हैं। यह रसारोहण की भी क्रिया में सहायक होता है वाष्पीकरण। और वाष्पीकरण नहीं, सॉरी, वाष्पोत्सर्जन। और इससे क्या होता है, वाष्पीकरण के द्वारा बादलों का निर्माण होता है। यह एक शारीरिक जैविक क्रिया है। यह एक शारीरिक जैविक क्रिया यानी पौधों में होने वाली क्रियाएँ हैं और यह क्या है, यह एक भौतिक क्रिया है, ठीक है। आप इसमें डिफरेंसेस इस तरह से लिख सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे कि साइट्स ऑफ transpiration, वाष्पोत्सर्जन वाष्पोत्सर्जन का क्रियास्थल क्या है। तो आपको ये जानना होगा कि वाष्पोत्सर्जन की सबसे ज़्यादा जो क्रियाएं होती हैं वो पत्तियों के द्वारा ही होती हैं। और उसके बाद कुछ क्यूटिकुलर transpiration यानी कि उनके त्वचा, उनके एपिडर्मिस सेल्स के जरिए भी होता है। कुछ लेंटिकुलर transpiration भी होता है, कहीं कहीं पर वातरंध्र रंध्रीय जो वाष्पोत्सर्जन जिसको कहा जाता है उसके द्वारा भी होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे एस्टोमेटल transpiration क्या है। तो पत्तियों के निचले हिस्सों में पाए जाने वाले एस्टोमेटा को ही, जैसे अभी बताया मैंने एस्टोमेटा क्या है, तो एस्टोमेटा से वाष्प विसरित होकर वातावरण में चला जाता है। पत्तियों के निचली सतह पर क्या पाया जाता है, एस्टोमेटा पाया जाता है। एस्टोमेटा से क्या होता है कि पानी को निकाल दिया जाता है, एक्स्ट्रा जो वाटर होता है उसको बाहर की तरफ निकाल दिया जाता है। एस्टोमेटा का क्या काम करता है हम लोग सभी जानते हैं कि एस्टोमेटा काम कर क्या करता है कि वो जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेता है अपना फोटोसिंथेसिस की क्रियाओं को कंप्लीट करने के लिए, वहीं से वो ऑक्सीजन गैस को भी निकाल देता है और वहाँ से ही वहीं से भी हमारे ये जो एक्स्ट्रा जो जल होता है, एक्स्ट्रा जो वाटर होता है उसको भी वो लोग बाहर की तरफ निकाल देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्यूटिकुलर transpiration क्या होता है। तो पत्तियों के उप उप उपत्वचा जिसको एपिडर्मिस सेल्स कहा जाता है, यानी क्यूटिकल से कुछ मात्रा में क्या होता है, वहाँ से भी जलवाष्प के रूप में वातावरण में चला जाता है, यानी वहाँ से भी वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है। इस प्रकार के वाष्पोत्सर्जन क्रिया को ही हम लोग क्यूटिकुलर transpiration कहा जाता है। लेंटिकुलर transpiration क्या होता है, बहुत से ऐसे जो वुडी होते हैं, वुडी पौधे होते हैं, उनके तनों में, स्टीम्स में लेंटिसेल्स पाए जाते हैं। कुछ जलवाष्प के रूप में इन्हीं लेंटिसेल्स के द्वारा ही शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। तो वात रंध्र पाए जाते हैं, छोटे-छोटे पोर्स पाए जाते हैं, जिसके कारण ही पौधे क्या करते हैं कि इन इनके द्वारा भी transpiration करते हैं। इसको हम लोग लेंटिकुलर transpiration कहा जाता है, ठीक है। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, मैं भी दिखा रही हूँ आपके स्क्रीन पे। टाइप्स ऑफ transpiration में आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, there are three types of transpiration. Stomatal trans transpiration क्या होता है, it is the evaporation of water from the stomata of the plant. Most of the, ये एक प्रकार का एवोपरेशन होता है, वाष्पीकरण की क्रिया किसके द्वारा होती है, प्लांट्स के द्वारा, एस्टोमेटा के जरिए होती है। Most of the water from the plants is transferred transpired by this way. इस तरह से बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं और बहुत सारा जल का हिस्सा होता है, इसके द्वारा, इस विधि के द्वारा पानी को बाहर निकाल दिया जाता है। The water near the surface of the leaves changes into vapour और जो सरफेस, जो लीव्स के नीचे जो वाटर आता है, मतलब मीन्स एस्टोमेटा के बाहर से निकलने पे क्या होता है, जो वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाता है and evaporates when stomata are open. और उसके बाद क्या होता है, जब स्टोमेटा ओपन होता है तो ये इवोपरेट्स हो जाते हैं। लेंटिकुलर Transpiration क्या है? Lenticels are minute opening in the bark, bark of branches. टहनियों और, और जो ब्रांचेस होते हैं उनके बार्क में बहुत ही छोटे-छोटे माइन्यूट ओपनिंग होते हैं जिसको लेंटिसेल्स कहा जाता है। और evaporation of water from lenticels of the plant is known as lenticular transpiration. और इसके द्वारा वाष्पीकरण की क्रिया को ही लेंटिसेल्स के द्वारा प्लांट्स जो वाष्पीकरण करते हैं उसको हम लोग लेंटिकुलर Transpiration कहा जाता है। क्यूटिकुलर Transpiration क्या है? It is the evaporation of water from the cuticle of the plants. Plants के क्यूटिकल्स के द्वारा जो इवोपरेशन होता है उसको हम लोग क्यूटिकुलर Transpiration कहा जाता है। द क्यूटिकल क्या होता है? Waxy covering on the surface of the leaves. आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे पत्तियों के ऊपर एक वैक्स जैसा आपको दिखाई देता होगा, तो इसके द्वारा भी Transpiration की क्रिया होती है। About five to ten percent of water from the leaves is lost through इस क्यूटिकल Transpiration के द्वारा। फा-, पाँच से दस परसेंट वाटर को ही इस पत्तियों के द्वारा Transpiration किया जाता है। तो चूँकि जो ये वैक्स होता है ये बहुत ज़्यादा, उम, पौधों में नमी बरकरार रखने के लिए बहुत काम आता है, तो पौधे इस तरह से बहुत ही कम मात्रा में Transpiration होता है। ठीक है, ये तीन टाइप के Transpiration जैसे अभी हिंदी में पढ़ा हमने, फिर हम लोग इंग्लिश में भी इसको पढ़ लिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ये फैक्ट्स, फैक्टर्स क्या-क्या डिपेंड करता है, किस किन फैक्टर पर, अ, Transpiration की क्रिया होती है। तो वाष्पोत्सर्जन को नियंत्रित करने वाले कारण क्या-क्या हो सकते हैं? वाष्पोत्सर्जन के को प्रभाव डालने के लिए ये निम्नलिखित कारण होते हैं। कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, बाह्य कारक, और कुछ इंटरनल फैक्टर्स भी होते हैं। तो एक्सटर्नल फैक्टर्स में क्या-क्या आ सकता है? हवा आ सकता है, प्रकाश आ सकता है, वायु की गति आ सकती है, और क्या आ सकता है, तापक्रम और अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, पानी के कितना प्राप्य है, जल कितना है, और कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो एक्सटर्नल फैक्टर्स में हवा का काम क्या करता है, हवा क्या रोल करता है Transpiration की क्रिया में। जब वायु में नमी यानी ह्यूमिडिटी, जलवाष्प की मात्रा कम होती है तब वाष्पोत्सर्जन की क्रिया क्या होती है, अधिक तेजी से होती है। ठीक है, लेकिन जब वायु में जल या नमी की मात्रा अधिक हो तब वाष्पोत्सर्जन की क्रिया क्या होती है, मंद गति से होती है, जिसके फलस्वरूप रसारोहण की दर में भी कमी आ जाती है। आप खुद देखिए कि जहाँ पर मॉइस्ट एयर होता है वहाँ पर वाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम होगी।
सॉरी, जब जहाँ पर ह्यूमिडिटी एयर में ज़्यादा हो, जब वायु में नमी या जलवाष्प की मात्रा ज़्यादा होती है, तब वाष्पोत्सर्जन की क्रिया पे वहाँ तो ऑलरेडी नमी है, तो जिसके कारण क्या होती है, वहाँ टेम्परेचर भी एक मेंटेनेंस में रहता है। जैसे कि हमारे कोलकाता और आसपास के जितने भी हैं, यहाँ पर ह्यूमिडिटी हमारे एयर में बहुत अधिक मात्रा में होती है, अबाउट सेवेंटी फाइव परसेंट से एबव ही रहती है, जिसके कारण हमें स्वेटिंग होता है, ठीक है। इस स्वेटिंग का कारण क्या है कि हमारा जो बॉडी है वो क्या करता है, वो हमें हमारे टेम्परेचर को बरकरार रखने में, हमें अपना बॉडी का टेम्परेचर को स्टेबल रखने में बहुत काम करता है। लेकिन यदि यदि यहीं पर यदि मान लीजिए कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो और हवा में नमी ना हो तो क्या होगा कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया क्या होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। लाइट का इफेक्ट क्या इफेक्ट करता है, तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में सूर्य के प्रकाश का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है। दिन में क्या होता है, स्टोमेटा खुले रहते हैं, लेकिन रात में क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, जिससे कि रात की अपेक्षा दिन में बहुत ज़्यादा transpiration की क्रिया होती है, ठीक है। स्पीड ऑफ एयर, वायु की गति क्या उस क्या रोल करता है transpiration में, तो जब वायु की गति जब बहुत ज़्यादा हो तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया भी तेज़ी से ही होती है। इसका कारण क्या होता है कि इसका मुख्य कारण है कि पत्तियों के ऊपर जो एकत्र जो वाष्प होता है, यानी जो पानी जो इकट्ठा होता है वो भाप के रूप में, वो तुरंत से शीघ्र वायु के द्वारा वायु प्रवाह से बहुत जल्दी सूख जाता है, दूर हो जाता है, जिसके कारण पत्ती बाहर और भीतर के वाष्प दाब में अधिक अंतर बना रहता है, ठीक है। टेम्परेचर क्या करता है, टेम्परेचर क्या प्रभाव डालता है, तो यदि मान लीजिए कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया पर क्या होता है, प्रत्यक्ष रूप से पर, यदि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो और हवा में नमी या आर्द्रता कम हो जाए तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया बहुत तेज़ी से होने लगती है। यदि टेम्परेचर बढ़ेगा तो पौधे आप देखेंगे कि शाम के समय जैसे ही बहुत ज़्यादा तेज़ धूप हो तो क्या होता है कि पौधे शाम के समय मुरझा जाते हैं। तो क्यों मुरझाए, क्योंकि उन्होंने transpiration किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था और transpiration करने के बाद उन्होंने अपने पूरे वाटर को लॉस कर दिया, जिसके कारण वो सूख गए, ठीक है। तो पत्तियां मुरझा गई। अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर यानी जितना जल हो, जल भी बहुत ज़्यादा हो तो क्या करते हैं कि पौधे अपने एक्स्ट्रा जल को बाहर बाहर निकालते रहते हैं। तो वाष्पोत्सर्जन क्रिया में भूमि से क्या होता है कि जो जल जो इकट्ठा करते हैं रूट्स के द्वारा, और यदि जब किसी कारणवश भूमि में जल की कमी हो जाती हो तो पानियों पत्तियों में भी पानी कम पहुंचता है, तब पत्तियों के मेसोफिल ऊतक भी सूख जाते हैं, जिससे कि वाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम होने लगती है और जल की अधिक कमी से पत्तियाँ क्या होने लगती है, मुरझाने लगती है। तो यदि पानी यदि हमारे ग्राउंड में ग्राउंड वाटर कम हो जाए, मीन्स जहाँ पर पौधे हैं वहाँ पर यदि उनके रूट के पास पानी कम पहुँचे तो क्या होगा कि मेसोफिल ऊतक में भी पानी कम पहुँचेगा और उसके फलस्वरूप क्या होगा कि वाष्पोत्सर्जन की क्रियाएँ भी कम ही होगी। ये हुआ एक्सटर्नल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स क्या है? तो इंटरनल फैक्टर्स यदि स्ट्रक्चर ऑफ लीव्स, आपने देखा होगा कि नागफनी के पत्तियों के ऊपर जो कांटे में बदल जाती है, उनकी पत्तियाँ के ऊपर कांट कांटे क्यों आ जाते हैं, जबकि वो पत्तियाँ चपटी और मांसल मांसल जैसी दिखाई देती हैं, बीच में काफ़ी ज़्यादा स्पेस जैसा दिखाई देता है। तो ऐसा इसलिए होता है कि पत्तियों का जो मरुस्थल में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया को कम करने के लिए वो उनके ऊपर कांटे में बदल जाते हैं। इसके कारण पत्तियों की जो क्यूटिकल हो या मोम की परत बन जाती है, ये सब क्या करती है कि ये सब क्रियाएँ यानी वाष्पोत्सर्जन क्रिया को कम करती है, उनकी दर को कम करती है। ठीक है। Number of stomata, status of stomata, यानी कि जितना ज़्यादा एस्टोमेटा खुले हुए रहेंगे उतना ही ज़्यादा वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होगी। पत्तियों में अधिक मात्रा में खुले हुए जो पर्णरंध्र यानी कि एस्टोमेटा होता है तो वाष्पोत्सर्जन क्रिया को क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं। लेकिन यदि पत्तियां धसी हुई हो, मीन्स धसी हुए पर्णरंध्र हो, मीन्स हेयरी एस्टोमेटा हो, तो ये सब क्या काम करता है, ये सब वाष्पोत्सर्जन की क्रिया को कम करने का काम करता है। यानी जितना हेयरी एस्टोमेटा होते हैं वो Transpiration की क्रियाओं को कम करते हैं, यानी उनमें कम होने, कम करने की सहायता करते हैं। जाइलम वाहिकाएं क्या करती हैं, जाइलम वाहिकाएं अगर चौड़ी हो तो उनमें पानी अधिक आ जाता है और पानी की मात्रा अधिक हो जाने से क्या होगा कि वाष्पोत्सर्जन की क्रिया ज़्यादा होगी। तो जाइलम वाहिकाएं, ये तो हर एक प्लांट पे डिपेंड करता है कि किसकी जाइलम, किसकी जाइलम वाहिकाएं कितनी चौड़ी है या नहीं है। तो जितनी अधिक मात्रा में पानी जाएगा पत्तियों में, पानी पत्तियों क्या पत्तियां क्या करेंगी, कुछ पानी को बाहर की तरफ ट्रांसपिरेट करती जाएंगी। ठीक है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं कि फैक्टर अफेक्टिंग क्या करता है, सेलुलर, सेलुलर फैक्टर्स। ठीक है, सेलुलर फैक्टर्स मीन्स जो आंतरिक कारण है, आ, ये वो हो सकते हैं क्या कि द ओरिएंटेशन ऑफ लीफ और the water status of the plants, structure, structural peculiarities of the leaf, किस तरह की पत्तियां हैं ये पत्तियों पर डिपेंड करता है, और total number and the distribution of the stomata in a leaf, और कितना ज़्यादा स्टोमेटा है एक लीफ में ये भी डिपेंड करता है। ये फैक्टर होते हैं जो कि Transpiration की क्रिया को बढ़ाते या घटाते हैं। ठीक है, और एनवायरमेंटल फैक्टर्स क्या हो सकते हैं, लाइट हो सकता है, एयर हो सकता है, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर हो सकता है। तो इसको मैंने ऐसे भी लिखा है कि the stomata open during the day and the close in the dark, presence of the light is directly proportional of the rate of transpiration. ठीक है, जितना ज़्यादा लाइट होगा उतना ही ज़्यादा Transpiration की क्रिया होगी। और एयर क्या करता है, if the air is still the transpiration rate is slow. यदि एयर कम होगा, कम एयर का स्पीड कम होगा तो Transpiration की क्रिया भी कम होगी। और if the air is moving, ज़्यादा तेज़ी से घूमेगा तो saturated air, uh, around the leaves is removed. जो सैचुरेटेड एयर क्या करता है कि जो लीव्स के अराउंड रहते हैं वो उसको रिमूव कर देता है and the transpiration rate increases, और Transpiration की क्रिया बहुत तेज़ी से होने लगती है। ह्यूमिडिटी भी depend, humidity external environmental, um, factors होते हैं कि the rate of transpiration is inversely proportional to the relative humidity, यानी more relative humidity less is the transpiration. जैसे अभी मैंने बताया कि हवा में जितनी नमी होगी हमारी Transpiration मीन्स सॉरी पौधों की Transpiration की जो क्रिया है वो कम होगी। ठीक है, टेम्परेचर क्या इफेक्ट करता है कि, अ, high temperature lowers the relative humidity. High temperature होने से क्या होता है कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी को लोअर्स कर देता है एंड ओपन्स और opens the stomata even in the darkness. और डार्कनेस में भी क्या होता है कि स्टोमेटा खुल जाते हैं। As a result the rate of rate of transpiration ज़्यादा होगा, यानी इंक्रीज करेगा। वाटर अवेलेबिलिटी क्या होगा कि the transpiration, um, rate is directly proportional to the absorption of water by the roots from the soil. जितनी अधिक मात्रा में सॉइल से ज़्यादा पानी का, को शोषित किया जाएगा उतना ही अधिक Transpiration की क्रिया होगी। यानी surface, हाँ, sorry, next surface area of the leaves, जितना चौड़ा लीव्स होगा, जितना बड़ा लीव्स होगा उतना ही Transpiration की क्रिया ज़्यादा होगी। ठीक है, इम्पोर्टेंस ऑफ, अ, Transpiration क्या हो सकता है? वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में वाष्पोत्सर्जन क्रिया का महत्व क्या हो सकता है? आप हम सोचते हैं कि सिर्फ वाष्पोत्सर्जन क्रिया, उम, का महत्व कितना क्या होगा, तो पौधे इससे बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। यानी वाष्पोत्सर्जन की क्रिया द्वारा जल पत्तियों से वाष्प बनकर उड़ता है। हम सभी जानते हैं कि जल पत्तियों के पत्तियों में जल जाता है तो उसको वाष्प के रूप में वो उड़ जाता है, जिसके कारण तेज़ धूप में भी पौधे ठंडे रहते हैं। जैसे मैंने अभी बताया आपको कि हमारे इस बंगाल में मीन्स हमारे कोलकाता के आसपास में और कोलकाता में काफ़ी ज़्यादा हमें ह्यूमिडिटी हमें फील होता है। वो इसलिए कि एक तो समुद्र के किनारे किनारे है, नदियाँ हैं, जिसके कारण वास-, बहुत ज़्यादा एयर में नमी होती है, तो हमारे बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए हमें ज़्यादा स्वेटिंग होता है। ठीक है, उसी तरह से वाष्पोत्सर्जन क्रिया जब ज़्यादा होगी तो तेज़ धूप में भी पौधे अपने आप को बचा के रखते हैं, ठंडे रहते हैं। वाष्पोत्सर्जन की क्रिया द्वारा क्या चूसक दाब भूमि से जो जल और खनिज लवण को अवशोषण में भी सहायता करता है। ज़्यादा वाष्पोत्सर्जन क्रिया होगी तो इसका मतलब कि पौधों को बहुत ज़्यादा जल और खनिज की ज़रूरत है, तो वो और अधिक तेज़ी से वाष्पोत्सर्जन क्रिया करते हैं, तो और अधिक तेज़ी से चूसक दाब द्वारा यानी कि पानी को अवशोषित करते हैं। यह क्रिया एसेंट ऑफ सॉफ्ट सैप में भी सहायता करती है। अभी हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में एसेंट ऑफ सैप के बारे में भी पढ़ेंगे, रसारोहण की क्रिया जिसको कहा जाता है। इस क्रिया द्वारा जल और घुलित लवण का अवशोषण भी होता है। जब ज़्यादा तेज़ी से ये लोग अवशोषित करेंगे और पौधों में परिवहन यानी उनके भीतर भी सर्कुलेट होते रहता है। इस क्रिया के द्वारा पौधे अतिरिक्त जल को बाहर निकालते हैं, जिससे वो सड़ने से बच जाते हैं। अक्सर क्या होता है कि बारिश के दिनों में पा, पानी काफ़ी ज़्यादा यदि पौधों के आसपास, उनके जड़ों के आसपास बहुत ज़्यादा हो जाए तो Transpiration की क्रिया बहुत ज़्यादा करते हैं वो लोग, जिससे कि वो लोग अपने आप को सर्वाइव करने के लिए Transpiration क्रिया करते हैं और उसके कारण क्या होता है कि पौधे सड़ने से बच जाते हैं, यानी कि एक्स्ट्रा वाटर को वो लोग एवोपरेट करते रहते हैं, जिसके कारण वो सड़ने से भी बच जाते हैं। वाष्पोत्सर्जन क्रिया से बहुत ज़्यादा जिस तरह से लाभ हुआ उसी तरह से हानि भी हो सकता है। जैसे क्या हम हानि हो सकता है, तो गर्मियों के दिनों में सबसे ज़्यादा क्या होता है कि तेज़ धूप के कारण वाष्पोत्सर्जन क्रिया बहुत तेज़ी से होती है, जिसके कारण पौधे क्या होते हैं कि मुरझा जाते हैं और कभी-कभी पानी ना मिलने के कारण वो ख़त्म भी हो जाते हैं। पत्तियों की कोशिकाओं में स्फीति की कमी होने लगती है, जिससे कि पत्तियाँ मुरझा भी जाती हैं। ठीक है, इस तरह से आज हम लोगों ने इम्पोर्टेंस ऑफ Transpiration, Transpiration और इसको देखा, पढ़ा और इसके बारे में जाना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे आ, इसके बाद का टॉपिक पौधों में जल, खनिज, भोज्य पदार्थ एवं गैसों का परिवहन। तो प्लीज़ देखिए और शेयर करिए ताकि और भी बच्चों को लाभ मिल सके। और हम कोशिश करते हैं कि हम दोनों मीडियम के बच्चों को समानता से लेके चलें और कोशिश कर रहे हैं। So keep watching, thank you, bye bye.